Hello students, this is Tanusri. So today we will start another part of exercise 30. So let's start. Question number 3, देखो ये डिवाइड करना है तो राइट साइड में जो है ये डिवाइजर है और लेफ्ट साइड में जो है ये डिविडेंड है, ठीक है। अभी हम 15 से इसे डिवाइड करेंगे तो देखो 15 से 617.313 ये डिवाइड करेंगे, ठीक है। अभी देखो फर्स्ट हम क्या करेंगे, पॉइंट को इग्नोर करके इसे होल नंबर एज्यूम करके डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो देखो 15 फोर ज़ा सिक्सटी, अभी माइनस हो जाएगा 1 माइनस 0 1, अभी 7 नीचे आ जाएगा, ठीक है। अभी 15 वन ज़ा 15, अभी 7 माइनस 5 2, अभी 3 आ जाएगा, 15 वन ज़ा 15 माइनस हो जाएगा 8, अभी 1 आ जाएगा नीचे। अभी देखो 15 फाइव ज़ा 75, अभी देखो 6 हो जाएगा, अभी 3 आ जाएगा, अभी 15 फोर ज़ा 60, तो अभी 3 रिमाइंडर आ गया है, ठीक है। अभी देखो 15 से 3 डिवाइड नहीं होगा, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, पॉइंट ले लेते हैं, तो पॉइंट के लिए एक 0 हो जाएगा, ठीक है। अभी देखो 15 टू ज़ा 30, तो ये हमारा फाइनल आंसर नहीं है। अभी हमें क्वेश्चन का पॉइंट एडजस्ट करना है डिविडेंड का पॉइंट के साथ, ठीक है। तो देखो यहाँ पे राइट साइड से 3 डिजिट छोड़ के पॉइंट है, तो यहाँ पे पॉइंट से राइट साइड में 3 डिजिट छोड़ के ये पॉइंट शिफ्ट हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे ये पॉइंट शिफ्ट हो जाएगा, ये पॉइंट और नहीं रहेगा, ठीक है। तो हमारा फाइनल आंसर होगा 41.1542। नेक्स्ट देखो अभी हम पॉइंट को इग्नोर करके होल नंबर एज्यूम करके फर्स्ट हम डिवीजन करेंगे, ठीक है। तो देखो 85 सिक्स 510, अभी माइनस हो जाएगा 7 1, ठीक है। अभी 3 यहाँ पे आ जाएगा। अभी देखो 85 टू ज़ा 170, तो हो जाएगा 3। अभी देखो हम 4 यहाँ पे लेकर आएंगे, ठीक है। अभी देखो 85 से 34 नहीं जाएगा, 4 ले आने के बाद भी 85 से ये डिवाइड नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे एक 0 हो जाएगा, ठीक है। अभी हमें पॉइंट लेना है, पॉइंट के लिए यहाँ पे एक 0 हो जाएगा, ठीक है। अभी देखो 85 फोर ज़ा 340, अभी हमें पॉइंट एडजस्ट करना है, राइट साइड से टू डिजिट छोड़ के पॉइंट है, तो यहाँ पे राइट साइड से टू डिजिट छोड़ के पॉइंट यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा ये पॉइंट, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा six point two zero four. Next point को इग्नोर करके हम फर्स्ट डिवाइड करेंगे। तो देखो सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू, तो हो जाएगा ज़ीरो वन। अभी सिक्स यहाँ पे आ जाएगा। अभी देखो सिक्सटीन सिक्स ज़ा नाइन्टी सिक्स, ज़ीरो वन। अभी फोर यहाँ पे आ जाएगा। अभी सिक्स से जाएगा सिक्सटीन सिक्स ज़ा नाइन्टी सिक्स, तो हो जाएगा एट, ठीक है। अभी देखो सेवन आ जाएगा। अभी देखो सिक्सटीन फाइव ज़ा एट्टी, सेवन हो जाएगा। अभी एट आ जाएगा। अभी देखो सिक्सटीन फोर ज़ा सिक्सटी फोर, फोर वन, ठीक है। अभी देखो सिक्सटीन से फोर्टीन डिवाइड नहीं होगा तो पॉइंट लेना है, पॉइंट के लिए एक ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। अभी देखो सिक्सटीन एट से जाएगा, सिक्सटीन एट ज़ा वन ट्वेंटी एट, अभी टू हो जाएगा और वन, ठीक है। अभी पॉइंट के लिए एक ज़ीरो आ जाएगा। अभी देखो सेवन से जाएगा वन वन टू, अभी माइनस होगा एट, अभी पॉइंट के लिए एक ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। अभी देखो फाइव से जाएगा, फाइव सिक्सटीन ज़ा एट्टी, ठीक है। अभी देखो पॉइंट एडजस्ट होगा तो थ्री डिजिट छोड़ के राइट साइड से थ्री डिजिट छोड़ के पॉइंट है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे पॉइंट से राइट साइड से one two three, three digit छोड़ के ये पॉइंट यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा twenty six point six five four eight seven five.
नेक्स्ट हम फर्स्ट पॉइंट को इग्नोर करके डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो हम ज़ीरो को भी इग्नोर करके डिवाइड करेंगे क्योंकि नंबर के पहले ज़ीरो का कोई वैल्यू नहीं होता है, ठीक है। अभी देखो सेवेंटी टू वन ज़ा सेवेंटी टू, अभी हो जाएगा सिक्स, तो हम फोर यहाँ पे ले लेंगे। अभी देखो फोर लेने के बाद भी सेवेंटी टू से ये डिवाइड नहीं हो रहा है, तो क्या हो जाएगा, एक ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। अभी देखो नाइन हम यहाँ पे ले लेंगे, तो देखो सेवेंटी टू नाइन से जाएगा तो क्या हो जाएगा सिक्स फोर्टी एट, अभी वन हो जाएगा, अभी सेवन यहाँ पे हम ले लेंगे। देखो अभी भी सेवेंटी टू से ये डिवाइड नहीं होगा तो क्या हो जाएगा, एक ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। अभी हम एट ले लेंगे, ठीक है। अभी देखो टू से जाएगा वन फोर्टी फोर, अभी फोर थ्री, ठीक है। अभी देखो टू आ जाएगा, अभी फोर से जाएगा, देखो टू एट्टी एट, ठीक है। अभी फोर फाइव, ठीक है। अभी देखो सेवेंटी टू से फिफ्टी फोर डिवाइड नहीं होगा तो एक पॉइंट हो जाएगा, पॉइंट के लिए ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। अभी देखो सेवन से जाएगा, सेवन टू ज़ा फोर्टीन और सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन प्लस वन फिफ्टी, तो हो जाएगा सिक्स थ्री, ठीक है। अभी देखो पॉइंट के लिए ज़ीरो हो जाएगा, अभी फाइव से जाएगा तो फाइव सेवेंटी टू ज़ा थ्री सिक्सटी, ठीक है। अभी पॉइंट एडजस्ट होगा, देखो राइट साइड से one two three four five six seven eight, eight digit छोड़ के पॉइंट है, तो यहाँ पे one two three four five six seven eight, तो दो ज़ीरो हम ले लेंगे, ये पॉइंट यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। और पॉइंट के पहले एक ज़ीरो हम ले लेंगे, तो आंसर हो जाएगा zero point zero zero one zero nine zero two four seven five. Next point को हम इग्नोर करके डिवाइड करेंगे तो ज़ीरो भी हम इग्नोर कर लेंगे, ठीक है। तो देखो फिफ्टी नाइन ज़ा फोर फिफ्टी, तो हो जाएगा थ्री वन, ठीक है। अभी देखो फिफ्टी से थर्टीन डिवाइड नहीं होगा तो पॉइंट लेना है, पॉइंट के लिए एक ज़ीरो हो जाएगा। अभी देखो टू से जाएगा, फिफ्टी टू ज़ा हंड्रेड, तो हो जाएगा ज़ीरो थ्री। अभी देखो पॉइंट के लिए ज़ीरो हो जाएगा तो फिफ्टी सिक्स ज़ा थ्री हंड्रेड, ठीक है। तो अभी देखो पॉइंट एडजस्ट करना है, one two three four five, five digit छोड़ के पॉइंट है, तो यहाँ से हम काउंट करेंगे वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। ये पॉइंट यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा तो हो जाएगा answer zero point zero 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 nine two six. Next देखो ट्वेंटी फाइव से वन पॉइंट टू डिवाइड करना है, तो देखो पॉइंट को हम इग्नोर करके फर्स्ट डिवाइड करेंगे, पर ट्वेल्व ट्वेंटी फाइव से छोटा है, ठीक है, तो ट्वेंटी फाइव से ट्वेल्व डिवाइड नहीं होगा, तो हमें क्या करना है, पॉइंट लेना है, तो ज़ीरो पॉइंट पॉइंट के लिए एक ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। अभी देखो ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड ज़ीरो टू, अभी देखो पॉइंट के लिए ज़ीरो आ जाएगा। अभी ट्वेंटी फाइव एट ज़ा टू हंड्रेड, अभी पॉइंट एडजस्ट करना है, तो देखो हम जो पहले था डिविडेंड इसे देखकर ही पॉइंट एडजस्ट करेंगे, ठीक है। तो देखो वन डिजिट छोड़ के पॉइंट है, ये ज़ीरो हम काउंट नहीं करेंगे, तो वन डिजिट छोड़ के पॉइंट है, तो यहाँ पे भी वन डिजिट छोड़ के पॉइंट यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा zero point zero four eight. Next देखो हम फर्स्ट पॉइंट को इग्नोर करके डिवाइड करेंगे, तो पॉइंट को हम अगर इग्नोर करें तो ज़ीरो भी नंबर के पहले हम इग्नोर कर लेंगे, ठीक है। तो देखो फोर्टी टू वन ट्वेंटी फाइव से छोटा है तो ये डिवाइड नहीं होगा, तो हमें क्या करना है, पॉइंट लेना है, ठीक है। तो ज़ीरो पॉइंट पॉइंट के लिए एक ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। अभी देखो वन ट्वेंटी फाइव थ्री ज़ा थ्री सेवेंटी फाइव, तो अभी फाइव फोर, ठीक है। अभी देखो पॉइंट के लिए ज़ीरो हो जाएगा, तो फिर से थ्री से जाएगा थ्री सेवेंटी फाइव, तो हो जाएगा फाइव सेवन, ठीक है। अभी पॉइंट के लिए ज़ीरो आ जाएगा। अभी देखो सिक्स से जाएगा, सिक्स वन ट्वेंटी फाइव से सेवन फिफ्टी, अभी पॉइंट एडजस्ट होगा, पर देखो पहले क्या था डिविडेंड पॉइंट जीरो जीरो फोर टू, ठीक है। तो हम ज़ीरो छोड़ के काउंट करेंगे राइट साइड से one two three four, four digit छोड़ के पॉइंट है, तो यहाँ पे देखो हम काउंट करेंगे वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पे पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा zero point zero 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 three three six. Next देखो हम फर्स्ट पॉइंट को इग्नोर करके डिवाइड करेंगे तो वन सिक्सटी नाइन फोर सा सिक्स सेवेंटी सिक्स माइनस हो जाएगा सेवन नाइन, ठीक है। अभी सिक्स आ जाएगा, अभी देखो सिक्स से ज़्यादा हो जाएगा, अभी फाइव से जाएगा, ठीक है। तो फाइव, अभी एट फोर्टी फाइव, अभी माइनस हो जाएगा वन थ्री वन, अभी एट आ जाएगा, अभी देखो सेवन से जाएगा तो सेवन नाइन ज़ा sixty three, forty two, forty three, forty four, forty five, forty six, forty seven, forty eight, eight और फोर कैरी हो जाएगा, सेवन वन ज़ा सेवन, एट नाइन टेन इलेवन, अभी माइनस हो जाएगा फाइव थ्री वन, ठीक है। अभी टू आ जाएगा, अभी देखो एट से जाएगा, ठीक है। अभी यहाँ पे देखो क्वोशेंट में पॉइंट नहीं है, ठीक है, तो एडजस्ट करने का कोई बात नहीं है। अभी हम सिर्फ पॉइंट देंगे क्योंकि यहाँ पे डिविडेंड में पॉइंट है। तो देखो राइट साइड से थ्री डिजिट छोड़ के पॉइंट है, तो यहाँ पे भी राइट साइड से थ्री डिजिट छोड़ के यहाँ पे पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा four point five seven eight. Next देखो पॉइंट को इग्नोर करके हम डिवाइड करेंगे तो फर्स्ट थ्री से जाएगा वन सेवन थ्री सेवन, अभी माइनस हो जाएगा वन फोर थ्री, अभी सिक्स आ जाएगा, अभी देखो सिक्स से ज़्यादा हो जाएगा, फाइव से जाएगा, फाइव और फोर, फाइव सेवन ज़ा thirty five, thirty six, thirty seven, thirty eight, thirty nine, three carry हो जाएगा, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, सेवन ट्वेंटी एट, अभी वन हो जाएगा, टू फाइव, ठीक है। अभी वन आ जाएगा, अभी देखो नाइन से जाएगा, ठीक है, five two one one. अभी देखो डिविडेंड में पॉइंट है तो क्वेश्चन में भी पॉइंट हो जाएगा। तो राइट साइड से टू डिजिट छोड़ के पॉइंट है तो यहाँ पे भी राइट साइड से टू डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा थ्री पॉइंट फाइव नाइन। नेक्स्ट देखो पॉइंट को इग्नोर करके हम करेंगे तो यहाँ पे देखो टू से जाएगा तो हो जाएगा देखो वन थ्री फोर सिक्स, अभी माइनस हो जाएगा फाइव ज़ीरो सिक्स, अभी सेवन आ जाएगा, ठीक है। अभी देखो नाइन से जाएगा सिक्स ज़ीरो फाइव सेवन। तो अभी हमें देखो पॉइंट यहाँ पे देना है क्वेश्चन में, ठीक है। तो यहाँ पे देखो राइट साइड से one two three four five six seven eight, eight digit छोड़ के पॉइंट है, तो यहाँ पे भी हो जाएगा one two three four five six seven eight, ठीक है। यहाँ पे पॉइंट हो जाएगा और सामने ज़ीरो दे देंगे, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा zero point zero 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 two nine. Next देखो फर्स्ट हम पॉइंट को इग्नोर करके डिवाइड करेंगे, पर ये छोटा है इससे, तो इससे ये डिवाइड नहीं होगा, ठीक है। तो क्या करेंगे हम पॉइंट ले लेंगे, ठीक है। तो ज़ीरो पॉइंट पॉइंट के लिए एक ज़ीरो आ जाएगा। अभी भी देखो ये छोटा है इससे तो डिवाइड नहीं होगा, तो यहाँ पे एक ज़ीरो हो जाएगा, ज़ीरो के लिए यहाँ पे एक हम ज़ीरो ले लेंगे, ठीक है। अभी देखो इससे ये डिवाइड होगा, तो थ्री से जाएगा वन एट सेवन फाइव, अभी फाइव टू फाइव, ठीक है। अभी पॉइंट के लिए ज़ीरो आ जाएगा। अभी देखो एट से जाएगा, ठीक है। तो एट सिक्स ट्वेंटी फाइव ज़ा फाइव थाउजेंड। अभी देखो पॉइंट के लिए ज़ीरो आ जाएगा, तो देखो फोर से जाएगा टू फाइव ज़ीरो ज़ीरो। अभी देखो पॉइंट एडजस्ट होगा, पर देखो यहाँ पे डिविडेंड है टू पॉइंट फोर, ठीक है। ये देख के हम एडजस्ट करेंगे पॉइंट, तो वन डिजिट छोड़ के पॉइंट है, तो यहाँ पे भी वन डिजिट छोड़ के पॉइंट यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा zero point zero zero three eight four. Next देखो हम फर्स्ट पॉइंट को इग्नोर करके डिवाइड करेंगे, तो देखो ये इससे छोटा है तो इससे ये डिवाइड नहीं होगा, तो हमें पॉइंट लेना है, तो पॉइंट के लिए एक ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। अभी देखो one two five zero one ज़ा वन टू फाइव ज़ीरो, अभी ज़ीरो टू नाइन, ठीक है। अभी पॉइंट के लिए ज़ीरो आ जाएगा। अभी देखो सेवन से जाएगा, सेवन एट, ठीक है, एट सेवन फाइव ज़ीरो। अभी ज़ीरो फाइव फोर, ठीक है। अभी पॉइंट के लिए ज़ीरो आ जाएगा। अभी देखो थ्री से जाएगा, थ्री सेवन फाइव ज़ीरो। अभी ज़ीरो फाइव सेवन, ठीक है, पॉइंट के लिए ज़ीरो आ जाएगा। अभी देखो सिक्स से जाएगा, सेवन फाइव ज़ीरो ज़ीरो। अभी पॉइंट एडजस्ट होगा तो देखो यहाँ पे डिविडेंड देखो ज़ीरो पॉइंट टू वन सेवन, ठीक है, ज़ीरो हम काउंट नहीं करेंगे। तो one two three, three digit छोड़ के पॉइंट है, तो यहाँ पे भी one two three, three digit छोड़ के पॉइंट यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो हो जाएगा answer zero point zero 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 one seven three six. Next देखो यहाँ पे हम फर्स्ट पॉइंट को इग्नोर करके करेंगे डिवाइड। तो देखो फाइव से जाएगा four zero eight five zero, minus हो जाएगा सेवन एट टू टू, ठीक है। अभी सिक्स आ जाएगा। अभी देखो टू से जाएगा वन सिक्स थ्री फोर ज़ीरो। अभी सिक्स थ्री फाइव सिक्स, ठीक है। अभी देखो इससे ये डिवाइड नहीं होगा तो पॉइंट लेना है, पॉइंट के लिए ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। अभी देखो एट से जाएगा। अभी पॉइंट एडजस्ट करना है तो राइट साइड से one two three, three digit छोड़ के पॉइंट है, तो यहाँ पे one two three, three digit छोड़ के यहाँ पे पॉइंट शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा zero point zero five two eight. Next देखो हम फर्स्ट पॉइंट को इग्नोर करके डिवाइड करेंगे तो पॉइंट इग्नोर करने से ज़ीरो भी हम इग्नोर कर लेंगे, ठीक है। अभी देखो ये इससे छोटा है तो डिवाइड नहीं होगा, तो हमें पॉइंट लेना है, ठीक है। तो ज़ीरो पॉइंट, पॉइंट के लिए एक ज़ीरो आ जाएगा। अभी भी देखो ये इससे छोटा है तो डिवाइड नहीं होगा, तो एक ज़ीरो हम ले लेंगे, तो ज़ीरो के लिए यहाँ पे एक ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। अभी देखो टू से जाएगा तो नाइन्टी फाइव थाउजेंड, ठीक है। अभी देखो ज़ीरो ज़ीरो सेवन फाइव, ठीक है। अभी पॉइंट के लिए यहाँ पे ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। अभी देखो वन से जाएगा four seven five zero zero, अभी माइनस हो जाएगा फाइव नाइन, ठीक है। अभी देखो इससे ये डिवाइड नहीं होगा तो पॉइंट के लिए ज़ीरो आ जाएगा। अभी टू से जाएगा नाइन्टी फाइव थाउजेंड। अभी पॉइंट एडजस्ट करना है तो देखो डिविडेंड में one two three four five six, six digit छोड़ के पॉइंट है, ठीक है। यहाँ पे हम ज़ीरो काउंट नहीं करेंगे तो हो जाएगा one two three four five six, six digit छोड़ के यहाँ पे पॉइंट शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा zero point zero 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 two one two.
इस चैप्टर की सारी एक्सरसाइज के वीडियोस की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है।